नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जितने भी दोस्त मेरे साथ जुड़ रहे हैं साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन आज की इस महत्वपूर्ण कक्षा में मेरे प्यारे मित्रों। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, परफेक्ट होंगे और अच्छा कर रहे होंगे अपनी लाइफ में मेरे प्यारे मित्रों। ठीक है, तो कैसे हैं आप सब लोग, एक बार सब लोग अपने हालचाल लिख दीजिए और फटाफट से मुझे बता दीजिए कि कैसा चल रहा है आप लोगों का दिन, है ना, कैसा चल रहा है आप लोगों का दिन और कैसे चल रहे हैं आप लोगों की सारी की सारी चीजें लाइफ में। एवरीथिंग इज गोइंग वेल। अगर सब कुछ अच्छा चल रहा है, इस अच्छे को और अच्छा करने के लिए साथियों मैं आप लोगों के समक्ष यहां पर हाजिर हूं आज की एक मोटिवेशनल लाइन के साथ। आज के सेशन में साथियों जितने भी दोस्त जितने भी दोस्त सीटेट देने जा रहे हैं, अगर पर्यावरण अध्ययन की वाकई में तैयारी करना चाहते हैं तो पर्यावरण अध्ययन के वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको कोई और टीचर नहीं कराता है, लेकिन वो प्रश्न कहीं ना कहीं हमसे हर बार पूछे जाते हैं, वो सारे प्रश्न कराने में यहां पर आप लोगों के सामने आपके समक्ष मौजूद हो गया हूं। एक मोटिवेशनल लाइन के साथ शुरुआत करेंगे। तेरे गिरने में ही तेरी हार नहीं, तू आदमी है अवतार नहीं, गिर उठ चल दौड़ फिर भाग, क्योंकि जीत ही संक्षिप्त है इसका कोई सार नहीं साथियों, क्योंकि जीत ही संक्षिप्त है इसका कोई सार नहीं मेरे प्यारे मित्रों। जीत संक्षिप्त होती है, उसका कोई सार नहीं होता साथियों, और तेरे गिरने में हार नहीं होती। याद रखना साथियों, आप लोग जितनी भी बार गिरोगे उसमें कोई भी हार नहीं होती। लगातार एक छात्र लिख रहे हैं समर, लगातार हो रही असफलताओं से निराश कभी नहीं होना चाहिए, क्योंकि कभी कभी गुच्छे की आखिरी चाबी ताला खोल देती है। बिल्कुल सही बात है। ठीक है, चलिए स्टार्टिंग करते हैं आज के सेशन को बहुत ही बेहतरीन, एक बेहतरीन से जोश के साथ में। उम्मीद करता हूं मेरे प्यारे मित्रों आप सब लोगों को जोश आपका हाई होगा। हाउ द जोश गाइस, बताइए फटाफट से, हाउ द जोश गाइस, बताइए कैसा जोश आप लोगों का, बढ़िया होगा है ना। तो यहां पर देखिए ध्यान से, इनमें से सही चीज का मिलान करना है मेरे प्यारे मित्रों कि कीट दे रखे हैं, मच्छर, चींटियां, रेशम कीट और मधुमक्खी। क्या क्या दे रखे हैं? मच्छर, चींटी, रेशम कीट और मधुमक्खी। उसकी विशेषता इधर दी हुई है। इस मादा कीट को ढूंढ आ, की गंध को कोई किलोमीटर दूरी तक ढूंढा जा सकता है। अपने मेजबानों को उनके शरीर की गर्मी के माध्यम से खोजता है। शाही जेली जैसे ही वे चलते हैं एक गंध छोड़ देते हैं साथियों। बहुत बढ़िया, जितने भी दोस्त यहाँ पर जुड़ रहे हैं आप सब लोगों से मेरी यही रिक्वेस्ट है साथियों कि प्लीज इस पूरे के पूरे सेशन को ज्यादा से ज्यादा एंजॉय कीजिए, ज्यादा से ज्यादा आप सब लोग इसे एंजॉय कीजिए। Come on everyone. So the correct answer for this question is nothing but the correct answer for this question is yes guys, सही आंसर आप सब लोगों ने दिया, option number C is the correct answer, है ना।
हम अगर हम यहां पर बात करें तो बिल्कुल सही आप लोगों ने दिया, मच्छर जो है वो अपने मेजबानों को शरीर की गर्मी से पहचानते हैं। मच्छर एक कोल्ड ब्लडेड है तो वो वार्म ब्लडेड चीजों को पकड़ते हैं, वार्म ब्लडेड एनिमल्स को जाते हैं साथियों, उनकी ओर जाते हैं। चींटियां जो होती है साथियों वो याद रखिएगा जहां जहां वो चलती हैं, चींटी जहां जैसे जैसे चलेगी अपनी पिछली चींटी के लिए क्या छोड़ देगी साथियों, कुछ केमिकल छोड़ देगी, और उस केमिकल की वजह से पिछली चींटी जो है उसको फॉलो अप करती है मेरे प्यारे मित्रों। याद रखिएगा वो जो चींटी है, आगे जो चींटी चल रही है वो पिछले चींटी के हिसाब से उसके फॉलो अप में ये गंध या फिर ये जो महक है, खुशबू, जिस जो भी आप बोलना चाहें वो छोड़ देती है। अगर मैं आप लोगों के साथ बात करूं साथियों यहाँ पर रेशम कीट की, तो मैंने बताया था ना कौन सा गाना, कौन सा गाना, तू धरती पे चाहे जहां भी रहेगी, ला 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 ला, है ना, तुझे तेरी बदबू से पहचान लूंगा। कौन कह रहा है? रेशम कीट, मेल रेशम कीट कह रहा है फीमेल रेशम कीट से कि तू धरती पे चाहे कहीं भी रही हो, है ना, कई किलोमीटर दूर तक पहचान लेता है मेरे प्यारे मित्रों, ठीक है। और किसी को मेरे गाने से, बेकार गाने से साथियों किसी के कानों में हर्ट हुआ हो, रियली साथियों आप सब लोगों से मैं कहना चाहूंगा प्लीज अपने कानों की रक्षा कीजिए, ठीक है। मैं तो ऐसे गाने गाता रहूंगा, ठीक। डी, मधुमक्खी की अगर मैं बात करूं, शाही जेली, मधुमक्खी एक शाही जेली होती है मधुमक्खी के पास साथियों, और याद रखिए काफी खूबसूरत जेली होती है, ठीक है, याद रखिएगा साथियों। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा। एक जमीन, एक चींटी जमीन के साथ साथ जा रही थी साथियों, और उसने देखा कि दूसरी तरफ से चींटियों का एक समूह आ रहा है। पहली चींटी ने पहचान लिया कि उसका समूह नहीं और आ, उसका समूह नहीं है, और वह वापस अपने बिल में आ जाती है। चींटियों को कैसे पता चलता है ये चींटियां उसके समूह की हैं या नहीं है साथियों? मतलब चींटियां अपने समूह की चींटियों को पहचान लेती है मेरे प्यारे मित्रों, याद रखिएगा। अमित कह रहे हैं भगवान मेरे कानों की रक्षा करें, ठीक है, बिल्कुल भैया, मैं तो मैं तो गाता ही रहता हूँ, ठीक है। और याद रखिएगा मेरा तो मेरा गला, आवाज, गाना बढ़िया नहीं होता, लेकिन मेरा समझाना बढ़िया होता है कि क्यों वो गाना गाया मैंने, है ना। उधर फोकस किया करें कि सर ने गाना गाया, अच्छी बात है, क्यों गाया, ठीक है। चलो, चींटियों को कैसे पता चलता है कि अन्य चींटियां उसके समूह की नहीं है? चींटियों को उनके रंग की वजह से, उनके माध्यम की वजह से, चलने के पैटर्न की वजह से, या गंध की वजह से मेरे प्यारे मित्रों। चींटियां जो है दूसरी चींटियों का अपने साथी चींटियों को याद रखिएगा गंध से पहचानना जानती हैं। जब पहली चींटी चलती है तो उसके पीछे वाली चींटियां उसकी गंध से पहचान लेती हैं। अगर आप सब लोगों ने सही उत्तर दिया है साथियों इस प्रश्न का, तो एक बार अपने जितने भी दोस्त हैं साथियों, जितने भी दोस्त हैं साथियों, एक बार सब लोग अपने लिए जोरदार तालियां बजा लो, बिकॉज आप सब लोगों ने सही उत्तर दिया है साथियों।
चींटी जो है वो जब जब चलती है तो अपने चलने के साथ में एक गंध भी छोड़ती चलती है, और वो गंध की वजह से साथियों याद रखिएगा पहचान लेती है चींटी के भैया, है ना, कहां जा रहे हो। चलो, पक्षियों में थोड़ी घुमावदार नुकीली चोंच होती है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। चित्र आगे दिखाऊंगा, ठीक है, चित्र आगे दिखाऊंगा, पर तुम समझो नुकीली चोंच और घुमावदार चोंच है ना, हुक वाली चोंच, ये किसमें उसकी मदद करती है मेरे प्यारे मित्रों? जो नुकीली चोंच है और एक घुमावदार चोंच है वो किसमें मदद करेगी? फलों से रस को चूसने में साथियों, मांस फाड़ने में, लकड़ी और पेड़ में तने में छेद करने में, बीज तोड़ने और कुचलने में मेरे प्यारे मित्रों। अगर आप ध्यान से देखें तो मैंने एक क्वेश्चन आपको पहले भी कराया हुआ है, लेकिन एक अलग तरीके से कराया हुआ है। यस गाइस, आप सब लोगों ने आंसर दिया, दैट इज यस, फूलों से रस चूसने में, ठीक है। जो नुकीली और घुमावदार चोंच होती है वो फूलों से रस को निकालने का काम करती है साथियों, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखो दो तरीके की होती है, एक हुक वाली चोंच होती है, याद रखिएगा, एक हुक वाली चोंच होती है जो कुछ पक्षियों में पाई जाती है इस तरीके से, ठीक है, है ना। और ये जो हुक वाली चोंच है वो याद रखिएगा वो मांस के लिए होती है, ठीक है, याद रखिएगा ये किसके लिए होती है, मांस फाड़ने के लिए। और जो घुमावदार और नुकीली चोंच होती है साथियों, ठीक है, वो किस लिए होती है साथियों, घुमावदार और नुकीली चोंच, ताकि फलों से रस को निकाला जा सके साथियों। मांस फाड़ने के लिए हुक चोंच होगी और जो नुकीली चोंच और घुमावदार चोंच होगी वो फलों और रस के चूसने के लिए होगी, ठीक है साथियों। काफी सारे लोगों ने गलत कर दिया दोस्तों, ऐसा क्यों कर रहे हो आप लोग गलत, है ना, ठीक है, याद रखिएगा ऐसा क्यों कर रहे हो आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन, रसोई के अपशिष्ट को फेंकने के लिए हम किस रंग के कूड़ेदान का उपयोग करेंगे, है ना। चलिए आंसर करिए फटाफट से। अच्छा, एक बात तो आपको बहुत क्लियरिटी से आती होगी, समझ में आती होगी, मगज में आती होगी कि यार रसोई का जितना भी कचरा है वो कैसा कचरा है, ध्यान से देखो वो कैसा कचरा है, वो ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक है, बताओ वो ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक कचरा है, वह जैव अपघटन करने योग्य है या फिर जैव अपघटन करने योग्य नहीं है। यस, वो सारा का सारा जो कचरा होगा मेरे प्यारे मित्रों वो जैव घटित, जैव घटन होगा, है ना, उसका अपघटन हो सकता है। यानी कि वो जो भी कचरा हम बात कर रहे हैं वहां पर वो ऐसा कचरा है जो, जो आपके फल हैं उसमें रोटियां हैं, तो वो ऐसा है जो, जो नेचर ही उसका अपघटन कर देगी। तो जो भी याद रखिएगा कचरे का नेचर अपघटन कर सकती है वो हरे हरी डस्टबिन में डाला जाता है। वो कहां जा डाला जाता है मेरे प्यारे मित्रों, वो हरी डस्टबिन में डाला जाता है।
और ऐसा जितना भी कचरा है जिसका नेचर बेटा क्या नहीं कर सकती, जिसका नेचर अपघटन नहीं कर सकती, वो नीली डस्टबिन में डाला जाता है मेरे प्यारे मुन्ना और राजाओं गुड्डाओं, है ना। चलो अगर समझ में आ रहा है, मगज में आ रहा है साथियों, तो एक बार सब लोग एक बार जोरदार तरीके से लाइक का बटन दबाएंगे और कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए evs by Lokesh sir. अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, कीटों में एक परिसंचरण, एक प्रकार का परिसंचरण तंत्र होता है। भैया ये क्वेश्चन बहुत जरूरी है, ये क्वेश्चन कोई नहीं करा रहा है, 2021 के पेपरों में आए हुए क्वेश्चन है साथियों, कोई नहीं करा रहा है ये क्वेश्चन। आपको पता है क्यों नहीं करा रहा है? क्योंकि ना उनको खुद ही समझ में नहीं आ रहे हैं कि यार इनको कराएं। पता टीचर क्या करते हैं, मैं आपको बता दूं, बहुत सारे ऑनलाइन टीचर क्या करते हैं, मैं नाम नहीं लूंगा किसी का भी, लेकिन मैंने जर्नली देखा है, जब बात आती है ना थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चंस की, खुद ही बच के निकल लेते हैं, ठीक है। एक ऑप्शन मैंने एक्स्ट्रा ऐड किया क्योंकि कुछ चीजें समझानी थी मुझे, ठीक है, इसलिए मैंने एक ऑप्शन एक्स्ट्रा ऐड किया हुआ है इसमें, याद रखिएगा, ठीक है। ऑप्शन चार ही आए थे, लेकिन इसमें मैंने एक चीज ऐड की हुई है, ठीक है। चलिए तो याद रखिएगा ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, याद रखिए, आप समझो ध्यान से क्या क्या होता है दोस्तों। देखो साथियों, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, बंद परिसंचरण तंत्र, वो परिसंचरण तंत्र होता है जिसमें एक ऑक्सीजनेटेड ब्लड को, यानी कि वो खून जिसके अंदर ऑक्सीजन मौजूद होती है और वो खून जिसके अंदर ऑक्सीजन मौजूद नहीं होती, उनको अलग-अलग रखा जाता है, वो होता है क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। हम में और आप में याद रखिएगा साथियों, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है। पल्मोनरी क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, ये पल्मोनरी जो फेफड़े वाले लोग होते हैं वो भी क्लोज्ड सिस्टम के अंतर्गत आते हैं साथियों, याद रखिएगा। सिस्टमैटिक परिसंचरण तंत्र, ऐसा कोई भी परिसंचरण तंत्र नहीं होता, ये एक्स्ट्रा ऐड कर रखा है। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम ये कीड़े मकोड़ों में पाया जाता है, उनके अंदर साथियों कोई लंग्स वगैरह नहीं होते जो ऑक्सीजन को घोलते रहे, वो नॉर्मल लेते हैं सांस और ऑक्सीजन उनके खून में सीधी घुली रहती है और जो जो ऑक्सीजन है उसे यूज कर रहे होते हैं, क्योंकि बॉडी छोटी होती है, उनका शरीर छोटा होता है। गिल मछलियां जो है बेसिकली यूज करती है। अगला, चावल एक कीट भोजी पक्षी कीट है, बताओ चावल का एक भोजी कीट क्या है, बताओ साथियों। Monophagous pest of rice is. नए क्वेश्चंस हैं साथियों, बताओ फटाफट से मेरे प्यारे मित्रों, नए क्वेश्चंस हैं या नहीं है, आप सब लोग बताइए। जितने भी दोस्त यहां पर जुड़ रहे हैं, क्या ये नए क्वेश्चंस हैं या नहीं है, आप लोगों को क्या लगता है?
चलिए, चावल एक कीट भोजी पक्षी है, कीट है, यस, ये येलो स्टेम बोरर से बनता है, पीला तना बेधक, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा साथियों। अच्छा, सफेद मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है? एक नया क्वेश्चन आपके लिए ऐड कर रहा हूं, आप भी कहोगे गुरुजी बिल्कुल बहुत ज्यादा नए नए क्वेश्चंस करा रहे हो। सफेद मक्खी का याद रखिएगा, पूछा जा सकता है बेटा, कुछ कुछ साइंटिफिक नेम जो याद रख लो जो पूछे जाते हैं पेपर में। एक तो गाय का याद रखिएगा साथियों बॉस टेरस है, ठीक है। एक मटर का याद रखिएगा साथियों, पी का क्या है, मटर का क्या है बताओ, पीजियम सेटिवम, ठीक है। वैसे ही सफेद मक्खी का बेमिसिया टैबेकी है ना, ये याद रखने योग्य है साथियों। अगला क्वेश्चन देखो, स्कूल जाते समय पूजा ने देखा उसके जूतों के तलवे फट रहे हैं, मतलब जूता फट रहा है। अगर जूता फट रहा है तो उसे किसके पास जाना चाहिए? मोची के पास, नाई के पास, पुलिस के पास या दर्जी के पास, है ना? बताओ। ये क्वेश्चन तो आसान है यार, ये तो सब जवाब देंगे। एक बार फटाफट से आंसर कर दो जितने भी हैं, सब लोग इसका सही आंसर कर दो। चलो come on everyone, everyone can answer this question. बहुत आसान सा क्वेश्चन है, किसके पास जाना चाहिए अगर आपके जूते फटे हुए हैं साथियों? कम ऑन एवरीवन, यस, हर कोई आंसर लिखेगा इसका, एक भी आंसर नहीं छोड़ेगा, because this is how the questions ask, right. कुछ क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट, कुछ क्वेश्चन बहुत आसान। जिद्दी कह रहा पुलिस के पास, जिद्दी अगर पेपर पास नहीं हुआ ना तो मैं जरूर पुलिस के पास भेज दूंगा, तो मैं ना, ठीक, सही आंसर मोची है ना। तो जो मोची होता है मेरे प्यारे मित्रों, वो क्या काम करता है, कॉबलर जो होता है वो क्या काम करता है, वो आपके जूतों को सिलने का, जूते फट जाएं उनको ठीक करने का काम करता है साथियों, याद रखिएगा, ठीक है। नाई जो है, नाई आपके बाल काटने का काम करता है। पुलिस जो है वो पुलिस का काम करती है, राइट। आपको कोई भी न्याय दिलाना हो ना, न्याय दिलाना नहीं है ना, अगर पुलिस का काम है साथियों सेवा करना, ठीक है। दर्जी का काम कपड़े सीलना है साथियों। मधुमक्खी किस परिवार से संबंधित है बताइए? एपिडी, वेस्पिडी, फॉर्मिसिडी, ओपिनिडी या फिर साथियों मस्किडी, है ना। तो भैया याद रखिएगा मधुमक्खी एपिडी से रिलेटेड है साथियों, ठीक। मधुमक्खी जो है एपिडी परिवार से रिलेटेड है। अच्छा, फाइलेरिया रोग कौन फैलाता है? फाइलेरिसिस रोग होता है साथियों, जैसे मलेरिया को, ठीक है, मलेरिया को कौन फैलाता है? मादा एनाफ्लीज। वैसे ही फाइलेरिया रोग को कौन फैलाता है? याद रखिएगा क्यूलेक्स मच्छर साथियों, याद रखिएगा क्यूलेक्स मच्छर जो है वो क्या करता है? फाइलेरिया रोग को फैलाता है। अच्छा, सीसी मच्छर भी, सीसी मक्खी भी कोई रोग फैलाती है? जरा एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दो, क्योंकि क्वेश्चन आया हुआ है। सीसी मक्खी कौन सा रोग फैलाती है? जैसे एडीज जो मच्छर है साथियों, आप सब जानते हैं, वो डेंगू फैलाता है, है ना। जो एडीज मच्छर है वो क्या फैलाता है? डेंगू फैलाता है। हाउस फ्लाई जो है वो कोलेरा, हैजा फैलाती है साथियों, याद रखिएगा, ठीक। तो बताओ फाइलेरिया, यस वेरी गुड। कौन सा पक्षी तने में गहरा छेद करके अपना घोंसला बनाता है? किस किस को नए क्वेश्चंस में मजा आ रहा है साथियों? किस किस को नए क्वेश्चंस में मजा आ रहा है साथियों? कौन कौन एंजॉय कर रहा है साथियों सेशंस में आज? बताइए सर, सीबीटी वाला क्वेश्चन करवाइए प्लीज। अहमर हुसैन सीबीटी वाला ही क्वेश्चन करा रहा हूं दोस्त, है ना, टेंशन ना लो। कुछ दो तीन क्वेश्चन ऐड किए गए हैं जो डिफिकल्ट लगे मुझे, जो एनसीईआरटी में जिनका थोड़ा बहुत जिक्र है और उसके आसपास क्वेश्चंस बन सकते हैं साथियों, याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, कौन सा पक्षी पेड़ के तने में गहरा छेद करके अपना घोंसला बना सकता है? बताइए। आज साथियों मैं आप लोगों को मैं बता दूं, तीन नोट्स आज आप लोगों को प्रोवाइड करने जा रहा हूं, ठीक है। तीन नोट्स प्रोवाइड करूंगा आज आप लोगों को, कल भी किया था राइट, याद रखिएगा। EVs by Lokesh sir Telegram channel में जुड़ जाना सबके सब लोग, सबको मजा आएगा साथियों। उधर बहुत सारे नोट्स रेगुलरली डाल रहा हूं साथियों, बताइए फटाफट से। और अजय सर का स्वागत कीजिए यहां पर। Ajay sir is like that, स्वागत नहीं करोगे हमारा, है ना। अजय सर आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की कक्षा में। आप सबको बता दूं अजय सर बहुत ही बेहतरीन, फैंटेस्टिक सी, मजेदार, जबरदस्त कक्षा शाम चार बजे लेकर आते हैं, आप सब लोग जरूर जुड़ा करें उसमें। बसंत गौरी है ना, याद रखिएगा, कौन सा पेड़ के तने में गहरा छेद करके अपना घोंसला बनाता है? बसंत गौरी, ठीक है। सनबर्ड के बारे में पता है आपको, लटका कर, है ना, घोंसला लटका लेता है। कौवा की प्रेम कहानी पता है आप लोगों को, मैंने कई बार बताई है, है ना, कौवा की प्रेम कहानी उसी की जुबानी, ठीक है। कौवा जो है वो पेड़ के शीर्ष पर अपना घोंसला बनाता है, टॉप पर अपना घोंसला बनाता है साथियों। बारबेट, बसंत गौरी के बारे में भी आपको पता होगा साथियों, बारबेट है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन यहां पर ये रहा, बारबेट देख लो, ठीक है। अच्छा, इनमें से किसके बाहरी कान नहीं होते लेकिन वो जमीन की कंपन को महसूस कर सकते हैं? जो इस क्वेश्चन का सही जवाब देगा उसके लिए मैं जोरदार तालियां बजाऊंगा साथियों, क्योंकि यहां पर मैं ये समझूंगा कि उसने कुछ कक्षाओं में अपना बढ़िया जबरदस्त तरीके से उसने क्या किया हुआ है, पकड़ बना लिया साथियों। चलिए कम ऑन एवरीवन, सभी लोग आंसर करेंगे यहां पर, ठीक है। यस, जितने भी दोस्त हैं वो एक बार यार हंसी वाला सिंबल भेज देंगे जबरदस्त तरीके से, मजा आ जाएगा साथियों। एक बार सब लोग देखिए कैस तरीके से, अगर आप सब लोग एक बार हंसी का सिंबल भेजेंगे ना, पक्का देखना हजार दोस्त हो जाएंगे यहां पर। हंसी अट्रैक्ट करती है, पता है, आप जब स्माइल करते हैं तो और लोगों को अट्रैक्ट करती है। आपको रिजल्ट देखना है, एक बार हर कोई हंसी वाला सिंबल भेज के देखो, ठीक है। चलिए, तो इसका जो सही आंसर होगा वो स्नेक, सांप होगा साथियों, ठीक है। सांप के कोई बाहरी कान नहीं होते, वो जमीन की वाइब्रेशन को याद रखेगा, जमीन की वाइब्रेशन को ही क्या करता है साथियों, वो उसको महसूस करता है साथियों। तो जो सांप है, मेरी बात ज्यादा कान लगा के मत सुनो, जीभ लगा के सुनो, उधर मुंह करो, हाँ ठीक है। तो जो सांप है वो साथियों याद रखिएगा, मैं बता रहा हूं, मैं कूट दूंगा, हाँ हाँ शांति से। तो जो सांप है वो साथ याद रखिएगा, वो जमीन पर ही अपनी जो है इसको सुनाई नहीं देता, क्योंकि काने आ रहे हैं तो सुनाई नहीं दे रहा, वाइब्रेशन सुनता है बस ये, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। फटाफट से देखो नौ सौ बयासी लोग हो भी गए, आप सबने तालियां क्या बजाई है ना। चलिए, राज्यसभा का सभापति कौन होता है मेरे प्यारे मित्रों? याद रखिएगा साथियों, छोटे छोटे क्वेश्चंस पॉलिटी हिस्ट्री 2018 दिसंबर के पेपर में आ गए थे, तो इसीलिए कुछ उससे रिलेटेड छोटे छोटे क्वेश्चंस लेकर आया हूं, ताकि कल को कोई भी गड़बड़ी आपको ना लगे, ठीक है। लोकसभा अध्यक्ष, भारत का उपराष्ट्रपति, राइट, अटर्नी जनरल, इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। और जितने भी दोस्तों ने पिछले क्वेश्चन का सही उत्तर दिया उन सब के लिए तालियां, because you guys are doing very well. और देखो एक हजार दोस्त हो गए तो डैब तो बनता है बॉस, है ना। चलिए, तो राज्यसभा का कौन सा सभापति होता है? याद रखिएगा vice president of India, Bharat का उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति होते हैं, याद रखिएगा, है ना। बहुत बढ़िया, इस, इस क्वेश्चन के लिए भी जोरदार तालियां, अपने लिए बजाइए, आप लोग बजाइए, ठीक है। अभी फिलहाल ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ भारत में राजस्थान के नागौर में किस वर्ष हुआ था? पंचायती राज से भी कुछ क्वेश्चंस बनते हैं बॉस, है ना, याद रखिएगा, कुछ क्वेश्चंस पंचायती राज सिस्टम से भी बनते हैं, वहीं से ये क्वेश्चन आपके सामने रहा। पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ भारत में राजस्थान के नागौर में किस वर्ष शुरू हुआ था? 1958 में, 1959 में, 1957 में या फिर 1956 में मेरे प्यारे मित्रों। चलिए जबरदस्त तरीके से आंसर करिए फटाफट से। याद रखिएगा साथियों, ये क्वेश्चन बहुत जबरदस्त है। देखो पंचायती राज सिस्टम से कुछ रिलेटेड कुछ ही क्वेश्चंस आते हैं, उन क्वेश्चंस को जान लीजिए क्या क्या आते हैं, समझो ध्यान से, एक मिनट। चलिए, तो जो पंचायती राज सिस्टम से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं बेटा, पहला जो क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा, ये बताइए कि पंचायती राज सिस्टम कब शुरू हुआ? 1959 में। किस जिले में शुरू हुआ? नागौर में। कौन से राज्य में शुरू हुआ? राजस्थान में, ठीक है। भारत में इसे तिहत्तरवें संविधान संशोधन, कौन से? तिहत्तरवें संविधान संशोधन, किससे साथियों? तिहत्तरवां संविधान संशोधन, जो कि अमेंडमेंट जिसे हम बोलते हैं, उसको इंट्रोड्यूस किया गया था सन 1992 में। कौन से साल में? उन्नीस सौ बानवे में, और इसे लागू किया गया था संपूर्ण भारत में, याद रखिएगा साथियों, ठीक है। उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर में पंचायती राज सिस्टम शुरू किया। जो ये सरपंच देखते हो, पंच देखते हो, प्रधान देखते हो, ये पूरे भारत में कब बनना शुरू हुए? 1992 में साथियों। हाँ, एक और क्वेश्चन बन सकता है कि पंचायती राज व्यवस्था किसके शब्दों के कारण शुरू हुई? याद रखिएगा महात्मा गांधी जी के, क्योंकि महात्मा गांधी जी ने एक वर्ड दिया था स्वराज। क्या दिया था साथियों? स्वराज, जिसका मतलब क्या होता है? हर गांव के इंसान का, हर शहर के इंसान का एक हद तक अपना खुद का राज्य भी होना चाहिए साथियों, ठीक है, राज होना चाहिए। ये ये देखिए किस तरीके से बटा होता है, ये तीन भागों में बटा होता है साथियों। यहां पर अगर आप देखो तो विलेज लेवल, गांव के लेवल पर पंचायत होती है, फिर ब्लॉक लेवल होता है साथियों, फिर जिला परिषद होता है। तीन इसकी लेयर होती है साथियों, हर कोई जानता है, ठीक है। एक बार अगर आप सबको पसंद आ रहा है सेशन तो आप सब लोगों से भाई आपको एक अपील कर सकता है, भाई मानते हो नहीं मानते हो सब लोग बताओ पहले तो ये है कि नहीं सर हम भाई भाई तो मानते नहीं है, हम बस ऐसे ही है जब तक काम चल रहा है चला रहे हैं, या फिर दिल से भाई मानते हो? अगर भाई मानते हो यार तो एक बार लाइक का बटन दबा दो, ठीक है, because it helps me a lot, right. मैं आपको बता दूं आपका हर एक लाइक काफी अच्छा लगता है मेरे को, है ना। सुनामी किसके कारण नहीं होती है? तूफान के कारण, ज्वालामुखी विस्फोट के कारण, भूकंप के कारण, या फिर समुद्र के निचले भूस्थल के कारण? बताओ सुनामी किसके कारण नहीं आती? तूफान आ जाए, यस, याद रखिए साथियों तूफान जो है ना वो हवा का है। अगर तूफान आया ऊपर ऊपर आया, वो नीचे से कुछ नहीं हुआ, लेकिन अगर प्लेट सरक गई तो भूकंप आ जाएगा। वॉल्केनिक समुद्र के अंदर ज्वालामुखी फट गया तो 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 आ जाएगी सुनामी, भूकंप आया तो सुनामी आ जाएगी, और सी के अंदर, समुद्र के अंदर भूसंकलन हुआ तो सुनामी आ जाएगी। याद रखिएगा सुनामी बड़ी खतरनाक होती है। जापान की सुनामी देखिए कभी बहुत भयंकर थी साथियों, बहुत ज्यादा भयंकर थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन याद रखिएगा, भारत के किस राज्य में काट एवं दहा की खेती को वेवर के नाम से जाना जाता है? अब देखो कितनी बढ़िया बात है, आप लोगों को झूम की खेती पता है, ठीक है, कि हम काट और दहा को बोलते हैं, स्लैश एंड बर्न को, ठीक है। आपको यह पता है कि काट और दहा कहा जाता है, लेकिन इसका एक और नाम है वेबर। कौन सी जगह में इसे वेबर कहते हैं? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है साथियों। और कहां जिक्र है इसका? एनसीईआरटी में जिक्र है। लेकिन आ, क्या कहते हैं ना टीचर्स, ठीक है, आजकल के ऑनलाइन टीचर्स की दिक्कत यही है कि वो समस्या ये आ रही है सबसे बड़ी कि जिनके पास कंटेंट है वो सामने नहीं आ पाते, बड़ा नाम नहीं हो पा रहा है, ठीक है, मेरा नाम बहुत बड़ा नहीं हो पा रहा है। अब अगर आप देखो ध्यान से, कुछ लोग जानते हैं, आप लोग आ जाते हो, हजार बारह सौ लोग आ जाते हो, पंद्रह सौ आ जाते हो, दो हजार तीन हजार लोग आ जाते हो। कभी देखा तीस तीस हजार चालीस चालीस हजार वाले टीचर्स के सेशन देखे कभी आप लोगों ने? उसमें वो एक भी ऐसा डिफिकल्ट क्वेश्चन कुछ नहीं कराएंगे वो, ओ गाय भैंस सिंपल सिंपल चीजों में अटका के रखते हैं। मैं भी करा सकता हूं सिंपल सिंपल चीजें, हर कोई करा सकता है, कराता भी हूं, लेकिन उनको थोड़ा ये समझना होगा कि यार अगर आप वो सिंपल सिंपल करा के आप ये कह देते हो कि भाई बच्चे तू जा और तीस में से तीस ले आएगा, तू समझ रहे हो कि तू तीस में से तीस ले आएगा, तो तुम कहीं ना कहीं बच्चों के साथ भी नाइंसाफी कर रहे हो। उसके पीछे कारण है, उसके पीछे कारण ये है क्योंकि आप बच्चे को झूठ बोल रहे हो। मैं तीस में से तीस दिलाने का वादा तब करता हूं जब पढ़ा लेता हूं पूरा का पूरा, डिफिकल्ट भी पढ़ा देता हूं अपने छात्रों को, आसान भी पढ़ा देता हूं, तब कहता हूं भैया तुम तीस में से तीस ला सकते हो। साथियों याद रखिएगा, मुझे उन टीचर्स से कोई दिक्कत नहीं है, दे आर वेरी गुड, बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने एक वर्ड यूज नहीं करना चाहिए। उन्हें बोलना चाहिए कि बेटा इसमें और पढ़ने की अभी जरूरत है, तुम सभी और पढ़ो। मेरी बात समझ रहे हैं? उन टीचर्स को यह देखना चाहिए कि इसमें तुम्हें और पढ़ने की जरूरत है, तुम्हें खुद भी पढ़ो। ये तो बस मैं जो करा रहा हूं उससे तीस में से तीस तो आएंगे नहीं, ये पंद्रह बीस नंबर ला सकते हो आप इसमें से आराम से। वो चीज उन्हें बोलनी पड़ेगी। एंड मैं वही बोलता हूं साथियों कि हर किसी को ये सब छोटी से छोटी चीज बोलनी पड़ेगी, है ना। आप लोग, आप लोगों के साथ जब बच्चे ज्यादा जुड़ते हैं ना तो आपकी जिम्मेदारियां ज्यादा होती हैं, आपको सच बोलना पड़ेगा, ठीक है। फिर वो कल को जब बच्चे पास नहीं होते हैं ना, वो गालियां भी लिख देते हैं, ठीक है। तो मध्य प्रदेश इसका सही उत्तर है। भारत के किस राज्य में, याद रखिएगा, मध्य प्रदेश में वेबर कहते हैं हम कृषि को। क्या कहते हैं मेरे प्यारे मित्रों? वेबर कहते हैं, ठीक है, ठीक। बाकी जो भी टीचर्स पढ़ा रहे हैं, व्यूज ला रहे हैं, अच्छी बात है, काफी बढ़िया है, अच्छा लगता है मेरे को, है ना, कि अपने टीचिंग कैटेगरी में इतने अच्छे अच्छे व्यूज ला रहे हैं, बढ़िया बात है, ठीक है, अच्छी बात है। बहुत सारे स्टूडेंट्स आप लोगों के साथ जुड़े, बहुत खुशी की बात है, बहुत खुशी होती है, लाइक। लेकिन जो मुझे एक चीज का जो दर्द रहेगा, देखो इंसान को ना अच्छी बातें भी बतानी चाहिए। मैं दस अच्छी बातें बता दूंगा टॉप टीचर्स की, है ना, कि वो इतना अच्छा कर रहे हैं, ये बढ़िया चीज़ कर रहे हैं, वो अच्छी चीज़ कर रहे हैं, लेकिन उनकी एक छोटी सी जो मुझे उनकी शिकायत रहती है, वो यही शिकायत रहती है कि यार आप प्लीज़ ये मत बोलिए इससे तीस में से तीस आ जाएगा। आप ये बोलिए कि बेटा जो मैं करा रहा हूँ वो हल्का चीज़ है, अभी सस्ती। अब जैसे छप्पन मैदान आपने कभी पढ़ा है, लेकिन प्रश्न आया हुआ है, ये प्रश्न आया हुआ है, बताओ। अब कोई छप्पन मैदान पढ़ाएगा नहीं और वो कह देगा तीस में से तीस आ जाएंगे, बच्चा जाएगा पेपर में छप्पन मैदान आया, सोच रहा है कि मेरे तो तीस में से तीस आएंगे, पढ़ के नहीं गया है इसी बहाने कि मैंने तो फलाने टीचर से पढ़ लिया, अब छप्पन मैदान पढ़ने की जरूरत नहीं है, है ना भैया।
तुम्हें बोलना पड़ेगा, याद रखिएगा, ठीक। मध्य माही बेसिन से याद रखिएगा, मध्य माहिन बेसी जो है वो छप्पन मैदान है, जैसे गैंगेटिक प्लेन है ना मेरे प्यारे मित्रों, कोई हरियाणा यूपी बिहार का है, यहां पर बहुत सारे छात्र होंगे, आप सब गैंगेटिक प्लेन में रह रहे हो, लेकिन छप्पन मैदान जब आप माही बेसिन को देखोगे पूरे के पूरे को, ठीक है, तो वहां पर आपको छप्पन मैदान देखने को पड़ता है। प्लीज इसका एक बार स्नैपशॉट ले लो, ये पूर्वी मैदानी प्रदेश है, कोई भी पूछा जा सकता है, ठीक है, पूर्वी मैदानी प्रदेश है, एक बार इसका स्नैपशॉट ले लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, झीलों से क्वेश्चन आता है हमेशा, एक क्वेश्चन, ठीक है, याद रखिएगा, एक क्वेश्चन झीलों से आता है, ठीक है। पुलिकट झील, वुलर झील, चिल्का झील, लोकटक झील, है ना, कहां कहां पर है? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, मणिपुर या जम्मू कश्मीर पर साथियों, ठीक। चलिए आंसर करिए फटाफट से। आप इसे प्लीज इस तरीके से मत लीजिएगा कि मैं नेगेटिव बोल रहा हूं किसी टीचर के बारे में, ठीक है। I love all the teachers, right, बहुत अच्छी, मुझे खुशी है, राइट। तुम लोग देखते हो कभी भी मैंने कभी किसी के बारे में नेगेटिव नहीं बोला है, लेकिन मुझे जो दुख है मैं दुख बता रहा हूँ यार, और दुख बताऊं क्यों ना यार, तुम सब लोग भाई हो यार। वो अगर मान चलो पैंतीस हजार, छत्तीस हजार, चालीस हजार बच्चे पढ़ रहे हैं और अगर उनके नंबर नहीं आए ना तीस में से तीस, तो मुझे दुख होगा, क्योंकि अगर काश वो मेरे से पढ़ रहे होते तो शायद मैं उन्हें तीस में से तीस दिला देता। सिर्फ उस बात का दुख है कि वो ये कह दें कि भाई आप जाके दूसरे टीचर से भी पढ़ लो, उनके पास भी हमसे अच्छा कंटेंट हो सकता है, वो भी आपको तीस में से तीस दिला सकते हैं, वो ये बोल दें, मैं तो खुश हो जाऊंगा, लाइक ऐसा बोल दिया उन्होंने, ठीक है। चलिए सही आंसर है यस। तो यार आप लोग अगर झील नहीं पढ़ के जा रहे हैं तो कुछ नहीं पढ़ के जा रहे हैं, समझो ध्यान से। पुलिकट झील जो है साथियों याद रखिएगा वो कहां पर है मेरे प्यारे मित्रों, आंध्र प्रदेश में है। दूसरा वुलर झील से आपको क्वेश्चन बन सकता है, वो जम्मू कश्मीर में है। चिल्का झील से भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया, वो उड़ीसा में है। लोकटक झील याद रखिएगा एक ऐसी झील जो कि साउथ सॉरी नॉर्थ ईस्ट के अकेली साफ पानी की झील है, वो मणिपुर के अंदर है साथियों, ठीक है। प्लीज टेक अ स्नैपशॉट, है ना, इसका स्नैपशॉट ले लीजिए प्लीज, इसका एक स्नैपशॉट ले लीजिए, it is very very essential for all of you guys, ठीक है। ठीक, चलिए एक बार सब लोग यहां पर एक बार स्नैपशॉट ले लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गर्भ अवस्था में अरक्तता, जब प्रेगनेंसी होती है ना, उस कंडीशन में बेबी को बनना होता है, याद रखिएगा। जब जब प्रेगनेंसी होती है तो उस कंडीशन में बेबी को बनना होता है, राइट। तो जब बेबी बड़ा होता है, बेबी जब छोटा हो रहा होता है, तो उसकी कोशिकाओं का बंटवारा होना होता है। जब कोशिकाएं बटे बंटवारा होती है, नई कोशिकाएं आती है, उनको ऑक्सीजन की जरूरत होती है, उनको न्यूट्रिएंट्स की जरूरत होती है। आपकी बॉडी में हीमोग्लोबिन जो भी है, ज्यादातर हीमोग्लोबिन फिर क्या करना है, ट्रांसफर करना शुरू हो जाता है, कहां, बेबी की ओर, है ना, वो ट्रांसफर हो जाता है क्योंकि बेबी को भी चाहिए, ठीक है। अब जब बेबी को भी हीमोग्लोबिन चाहिए, आपको भी हीमोग्लोबिन चाहिए, क्योंकि आपकी पूरी बॉडी में ऑक्सीजन, तो आप देखेंगे कि आपके हीमोग्लोबिन लेवल्स डाउन आ रहे हैं। उस कंडीशन में आपको बहुत जरूरी है कि प्लीज यहां पर इनफ न्यूट्रिशन फूड खाएं, बैलेंस डाइट खाएं।
मेरी बहुत सारी माताएं और बहनें वहां पर जुड़ी हैं, है ना। आप सब, हर किसी की लाइफ में ये वाला पल आएगा, डेफिनेटली आएगा। मैं आप सबसे कहना चाहूँगा कि please please take care of your baby. और उससे कहीं ज़्यादा अगर आपका कोई भी ऐसा समय चल रहा है या फिर आएगा प्रेगनेंसी का, उसमें बहुत ध्यान रखें। आप पालक या फिर मतलब जो भी डॉक्टर आपको रिकमेंड करे वो सब चीज़ें करें, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी फेज होता है लाइफ का, है ना। आप, आप सिर्फ अपना जीवन नहीं बना रहे हैं उस समय, है ना। उन नौ महीने के समय में आप एक बेबी बना रहे हैं, राइट। और इस बेबी का जो है ना, वो जो बेबी है वो आने वाला फ्यूचर है। आप सोचिए, आपका फ्यूचर है, आपके पूरे, हमारे पूरे हिंदुस्तान का फ्यूचर है साथियों, याद रखिएगा। और वो ध्यान जो है साथियों रखना होगा आप लोगों को। और ये बैलेंस्ड डाइट जरूर खाइए करें, ठीक है। और जितना चटपटे वगैरह इन सब सामानों से दूर रहें उतना मच बेटर है। आप सब लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि गांव में थोड़ा ये होता है ना कि लोगों को थोड़ा गांव शहरों में, मतलब भारत में अवेयरनेस कम है इन सब चीज़ों को लेके, है ना। अवेयर रहें, जानकारी जुटाएं। अब तो हर साधन है आपके पास में कि हम क्या खाएं क्या ना खाएं, है ना, आ, कौन सी चीज़ें अच्छी हैं कौन सी चीज़ें बेकार हैं, वो सब चीज़ों का ख्याल रखें आप लोग, है ना। निम्न में से कौन सा तंतु प्राप्त किया जा सकता है बताइए साथियों, फाइबरस कौन सा है। अब नेचुरल फाइबरस पूछ रहा है साथियों। अगर ये क्वेश्चन आप ध्यान से देखें तो आपको नहीं लगता कि ये सीटेट में आने लायक क्वेश्चन है? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है, बताओ फटाफट से। सर हमारे लिए भी कोई विटामिन बता दीजिए। समर जी बिल्कुल, आप विटामिन बी ट्वेल्व का अच्छे से सेवन करें, दिमाग अच्छा चलेगा आपका, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व का सेवन करें, लड़के जितने भी हैं वो विटामिन बी ट्वेल्व का सेवन करते रहें, ठीक है। अगर किसी के मुंह में छाले हो जाते हैं तो भी विटामिन बी ट्वेल्व आपको लेना चाहिए। आपका दिमाग ढंग से नहीं चल रहा है, है ना, आपकी मेमोरी कम हो रही है, विटामिन बी ट्वेल्व का करिए कोशिश, ठीक है। लेकिन देखो समर, आपको प्रेगनेंसी तो आपको होनी नहीं है, है ना। हाँ, जब आपसे तो बस एक ही उम्मीद रखता हूँ, आपको एक विटामिन जो अपने अंदर डाल लेना है वो है केयर का। अपनी वाइफ की केयर करिएगा उस समय पे। अगर आपकी वाइफ जो है वो प्रेग्नेंट हो तो वो एक विटामिन जो आपको उस समय लेने की ज़रूरत है। मतलब लड़कों को लगता है ना कि लाइक है नॉर्मल चीज़ है, भाई ऐसा नहीं है यार, तुम लोगों को समझते नहीं हो तुम लोग कितनी पीड़ा होती है। तुम्हारे शरीर के अंदर एक और शरीर हो, सोच के देखो, ठीक है, वो तुम्हें तुम्हें अपने खून से उसे पालना पोषना हो, तो समझो समझो अपनी वाइफ के बारे में भी समझना, ठीक है। ये विटामिन आपको जरूरी है, ठीक। चलो, कॉटन जो है सूत है ना, इनमें से कौन सा तंतु, कॉटन जो है ना वो एक, एक नेचुरल फाइबर है कॉटन, ठीक है, याद रखिएगा। जो कॉटन जो है वो एक नेचुरल फाइबर है मेरे प्यारे मित्रों, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। संक्रामक रोग जो है वो किसके द्वारा फैलता है साथियों बताइए, वायु, जल, जीवित या फिर ये सभी साथियों।
सर वाइफ नहीं हो तो पहले बेटा फिर तुम सरकारी नौकरी का विटामिन लो तो वाइफ आएगी, है ना। और फिर भी वाइफ ना हो तो फिर काम करो, प्रधानमंत्री के फॉर्म भर लो, शायद हो सकता है तुम प्रधानमंत्री बन जाओ, है ना। चलो आंसर करो। संक्रामक रोग किसके द्वारा फैलता है? यस, वायु के द्वारा, वाटर के द्वारा और लिविंग ऑर्गेनिज्म के द्वारा। संक्रामक रोग हर चीज के द्वारा फैलते हैं। अभी कोविड था, हवा में फैल रहा था, जल के द्वारा कॉलेरा फैल जाता है, ठीक है, जिसे हम हैजा बोलते हैं। लिविंग ऑर्गेनिज्म, चूहा प्लेग लेकर आया, ठीक है, बैट कोरोना लेकर आया। पर इसमें एक बात बोलूंगा कि बैट कोरोना लेकर आया, अभी ये विवादास्पद है, क्लियर नहीं हुआ है, ठीक है। साइंटिफिक स्टूडेंट हूं तो इसलिए सब चीज क्लियर रखनी पड़ती है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म भी लेके घूमते हैं। जो नया बच्चा होता है, छुटकू बच्चा होता है, नन्ना सा मुन्ना सा राही होता है ना, जब तुम सब लोग छोटे छोटे थे, तुम्हारा जब जन्म हुआ था, मम्मी पापा के चेहरे पे स्माइल आई थी, उस समय तुम्हारा जो पल्स रेट था, जिसे हम हार्ट की बीट बोलते हैं, वो कितनी होती है साथी बताइए फटाफट। 80 बार, 150 बार, 100 बार, 120 बार। किसी को मेरी बातों का बुरा तो नहीं लग रहा है, राइट? देखो यार, मैं किसी भी टीचर को बुरा नहीं बोल रहा हूँ। अगर कहीं ये सोच रहा हूँ आप कि मैं, मेरे को किसी टीचर से कुछ बुरा है, मेरे को जेलस है, यार नहीं। I respect them for their work, right? I literally respect, I I am very very happy. आप लोगों ने देखा होगा मैं मुंह पे तारीफ कर देता हूँ सबकी, है ना, ठीक है। मैं नाम लेकर तारीफ करने वाला इंसान हूँ, मेरे को कभी कोई दिक्कत नहीं आई किसी से भी। लेकिन कभी कभी लगता है कि जब थोड़ा सा क्लियर करना चाहिए, है ना, चीज़ें, तो वही मैं बोल रहा था, उसके उसे आप अदरवाइज मत लीजिएगा, ठीक है। तो सही आंसर है 150 बार, है ना, 150 बार, है ना। क्योंकि देखो इतना तो है यार, देखो तुम लोग हजार दोस्त भी मेरे साथ जुड़ रहे हो ना, तो मुझे इतना है, इतनी खुशी है कि 1200 दोस्त भी अपने साथ है ना, 1300 दोस्त, या फिर उस दिन 2800 भी आए थे लाइव। इतना है यार कि मेरे को इनफ है, खुश हूँ मैं इसमें। मेरे को नहीं चाहिए 50-60 हजार, क्योंकि मेरे अगर 3000 दोस्त भी मेरे साथ है ना और वो दिल से साथ है, तो I am really really happy with you all guys, है ना। I literally respect all of you guys, right. मुझे अच्छा लगता है आप लोगों को पढ़ाना। नवजात, अच्छा जो छोटा बच्चा होता है ना, उसका हार्ट रेट तेज होता है, उसका दिल तेजी से धड़कता है, टक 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 टक। क्यों? समझिए ध्यान से। एक्चुअली जब बच्चा जब छोटा होता है ना, तो उसको ना आपकी उसकी बॉडी डेवलप हो रही होती है। जब हमारा शरीर छोटा होता है तो हम हमारा शरीर डेवलपमेंट की ओर जाता है, पढ़ा भी होगा आप लोगों ने साइकोलॉजी, तेजी से डेवलप होना होता है। अब शरीर को तेजी से डेवलप होना है तो खून भी तेजी से ट्रांसफर करना है हर जगह पे, उसीलिए उसका हार्ट रेट तेजी से चलता है। नवजात शिशु का प्रथम आहार क्या होता है? ठीक है, यस गाइस, याद रखिएगा अपनी माँ का दूध, है ना। माँ का दूध नवजात शिशु का प्रथम आहार होता है। दिमाग तेज करने के लिए कुछ बताओ, दिमाग को दीवार में दे मारो, बहुत तेज चलेगा दिमाग, है ना।
बागवानी के लिए किस प्रकार का उर्वरक या खाद उपयोगी है? देखो, दिमाग तेज करने के लिए एज सच कोई चीज होती नहीं है। मैं to be very frank and to be very clear, भगवान ने सबको एक ही दिमाग दिया है, सबका उतना ही तेज चलता है, लेकिन इट्स टोटली डिपेंड कि आपका किस डायरेक्शन में चल रहा है, ठीक है। दिमाग सबका चलता है, लेकिन देखो ना, अब ये एक, ये एक दिमाग है, राइट, एक ब्रॉडबैंड है। एक इंसान के दिमाग में उसने नब्बे परसेंट डाला हुआ है पढ़ाई और दस परसेंट में उसने डाला हुआ है बाकी की चीजें, घर वगैरह की सब चीजें, है ना। दिमाग उतना ही चल रहा है, है ना, दिमाग उतना ही चल रहा है ना इसका सौ परसेंट ही। भाई एक ने क्या किया हुआ है, दिमाग सौ परसेंट है, उसमें से नब्बे परसेंट पढ़ाई में लगा रखा है, तो दस परसेंट उसने बाकी की चीजों में लगा रखा है, घर में लगा रखा है, ठीक है, ये पढ़ाई में। तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो कहां पर आएगा? और वहीं एक दूसरा छात्र है जिस उसका भी सौ परसेंट दिमाग है, ठीक है, उसने कहाँ लगा रखा है अपना नब्बे परसेंट लगा रखा है घर में, ठीक है, और दस परसेंट लगा रखा है पढ़ाई में। अब जब कभी ये वाला छात्र बी वाला छात्र ए वाले छात्र से आके मिलेगा और आपस में जो गुफ्तगू होंगी, तो बी वाला छात्र कहेगा ए वाले से, यार ए वाले का ना दिमाग बहुत तेज चलता है, समझ रहे मेरी बात, ए वाले का ना दिमाग बहुत तेज चलता है, इस बंदे का दिमाग बहुत तेज चलता है। अरे नहीं यार, भगवान ने दिमाग सबको सौ परसेंट दिया है, हंड्रेड परसेंट दिया है, लेकिन पता है दिक्कत कहाँ है, तुम्हारा दिमाग नब्बे परसेंट घर में था, जबकि उसका घर में दिमाग सिर्फ दस परसेंट ही था। ये फर्क है, समझ गए? तो अपनी प्रायोरिटी सेट करो। अगर पढ़ाई में दिमाग होगा तो दिमाग अपने आप तेज चलेगा। तेज क्या होता है, कोई दिमाग भाग रहा है क्या? है दिमाग भाग रहा है क्या? सोच रहा है, समझ रहा है क्या? तुम्हारे अंदर अगर आग पे हाथ रखोगे तो हाथ हट हट नहीं जाता, तो इसका मतलब दिमाग तेज चल रहा है, समझ रहे हो? अगर आग पे हाथ रखता है तो हाथ हटा लेते हो तुरंत, तो दिमाग तेज है, इसका मतलब। कहां दिक्कत आ रही है? ठीक सर, आपकी क्लास कितने बजे होती है? डेढ़ बजे रोजाना क्लास है साथियों, ठीक है। तो सही आंसर है वर्मी कंपोस्ट, है ना, वर्मी कंपोस्ट इसका सही उत्तर है दोस्तों, ठीक। आगे बढ़ते हैं, वृक्षारोपण कृषि क्या है? लेकिन अगर किसी को यह है कि सर मैं खोया रहता हूं, सर मैं सोचता रहता हूं, है ना, चीजें ज्यादा सोचता हूं, ओवर थिंक करूं, तो यार आपने एक चीज कर सकते हैं, फिर अखरोट खा सकते हैं, क्योंकि अखरोट थोड़ा एंटी डिप्रेसेंट होते हैं, राइट, और आपके दिमाग को रिफ्रेशिंग करते हैं। रिफ्रेश करने का तो है, थक गए हो पढ़ते पढ़ते तो उस समय याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। अब अगर अखरोट आप खा रहे हैं तो वो थकान जो है वो थोड़ी सी आपकी दूर कर देगा। तो चाय इसका सही उत्तर है साथियों। अगला क्वेश्चन, खेती में थ्रेशर मशीन का उपयोग कब कब किया जाता है? बताओ, थ्रेशर मशीन का उपयोग कब कब किया जाता है, बताओ फटाफट से।
आज कुछ बातें ज्यादा हो गई है ना भाई, चलो कल से बातें कम करेंगे, ठीक है, सिर्फ पढ़ाई करेंगे कल से। चलो कभी कभी हो भी जानी चाहिए बातें, बा, अच्छी बातें हो जानी चाहिए, बेकार बातें कभी नहीं होनी चाहिए। आफ्टर हार्वेस्टिंग है ना, जब कटाई हो जाती है तो फिर थ्रेशर मशीन का उपयोग करते हैं, जो भी बचा कुचा होता है उसे हटाने के लिए साथियों। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल में लाल लेटराइट मिट्टी फसल उपयुक्त है साथियों, किसके लिए बताओ? लाल मिट्टी किसके लिए बेहतरीन है बताओ? लाल मिट्टी किसके लिए बहुत जरूरी है? कम ऑन एवरीवन, यस याद रखिएगा जो काजू होता है वो लाल मिट्टी में अच्छा उगता है, ठीक है। कपास किसमें अच्छा उगता है? देखो कपास काली मिट्टी में, चावल लाइक मिट्टी से कहीं ज्यादा पानी की जरूरत ज्यादा होती है, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए जाबो, अब देखो एक और क्वेश्चन आ गया आपके लिए, ठीक है। जाबो एक खेती का तरीका है, ये कहां विद्यमान है? तुम लोगों को हर छोटी से छोटी चीज का क्वेश्चन करा रहा हूं, हर छोटी से छोटी चीज जो जरूरी है आपके लिए। बताओ जाबो सर आपकी क्लास कितने बजे है? भैया बोल दिया ना मैंने, डेढ़ बजे, दोपहर डेढ़ बजे। यार बाकी के दोस्तों यार तुम भी सबकी हेल्प कर दिया करो, एक दूसरे क्वेश्चन ले लिया करो, ठीक है, डेढ़ बजे। चलिए सर सीटेट पास वाली क्लास कब आएगी आपकी? एक क्लास ले चुका हूं, दूसरी क्लास लेनी है, आई होप पांच तारीख को हो जाएगी शायद, है ना, पांच एक तारीख तक हो जाएगी। डेट अभी फिक्स की नहीं है मैंने, क्योंकि कंटेंट बनाने पे थोड़ा ध्यान है ना, कंटेंट बना रहा हूं। अच्छा अच्छा, नागालैंड इसका सही आंसर है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है साथियों, बताइए फटाफट से। चलो आंसर करो, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कौन जिम कर रहा है? रॉयल बंगाली टाइगर जिम कर रहा है, है ना। तो कहां पर जिम हो रही है? यूके, है ना, यूके के लोग, डेवलप्ड लोग जिम कर रहे हैं, ठीक है, याद रखिएगा भाई। हमारे भारत में क्या जिम का कॉन्सेप्ट था? नहीं था। हमारे भारत में किसका कॉन्सेप्ट था? दंड बैठक का था। दंड बैठक, यहां पर पहलवान हुआ करते थे, जिम विम नहीं हुआ करते थे भारत में। कहां से आया? यूके से आया जिम, याद रखिएगा। इस तरीके से आप इसे रिलेट कर पाओगे पेपर में, ठीक है। तो रॉयल लोग जिम करते हैं, पहली बात तो जो रॉयल लोग हैं जिनके पास पैसा है वो जिम कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा मान लो, मानो ऐसा, ठीक है। अब रॉयल से याद रखिएगा, royal Bengali tiger Jim Corbett national park में पाया जाता है मेरे प्यारे मित्रों, ठीक है। और याद रखिएगा ये यूके बाहर से आया है, यूके मतलब उत्तराखंड, ठीक है, समझ में आया? इस तरीके से आप रिलेट कर सकते हैं इसे, ठीक है, कभी भूलो तो यूके वाले तो नहीं भूलेंगे। अच्छा, किस विटामिन की कमी की वजह से रतौंधी नामक रोग जो है साथियों वो होता है, बताओ, रतौंधी नामक रोग। चलो last question for today, yes, vitamin A की कमी की वजह से रतौंधी होता है, ठीक है। चलिए, विटामिन डी की कमी की वजह से रिकेट्स होता है, ई की वजह से न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, के की वजह से खून का थक्का जमने में देरी, ठीक है। साथियों ये था आज का सेशन। पर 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 जो तीन नोट्स है साथियों, आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा इस सेशन में जाने से पहले एक बार लाइक का बटन दबाते हुए जाइए। और ये जो टेलीग्राम चैनल है वहां पर आज मैं तीन नोट्स डालने वाला हूं, पेडागॉजी के तीन चैप्टर्स के नोट्स डालने वाला हूं। प्लीज इस टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाइए, it is very very essential for all of you, सबके लिए बहुत जरूरी है। इस टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाइए, evs by Lokesh sir, Telegram में सर्च कीजिए evs by Lokesh sir, फटाफट से वहां मिलिए, है ना। फिर मिलते हैं आप लोगों से कल, तब तक के लिए दोपहर डेढ़ बजे का इंतजार कीजिए। कल दोपहर डेढ़ बजे फिर मिलते हैं आप लोगों से, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर। और यहाँ पर सीटेट एग्जाम को क्रैक करने वाले बेहतरीन टीचर्स साथियों कराने वाले आप लोगों के साथ में जुड़े हैं। हाँ, एक पोल की क्लास भी होती है, Testbook की ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा। आज पांच बजे पोल की क्लास है, जो कौन जीता कौन हारा वाली जो क्लास होती है ना, पोल वाली क्लास, आज पांच बजे, सब लोग जुड़िए साथियों। और जाते जाते इतना सा तो कर ही जाना, लाइक का बटन दबाते जाना। Thank you so much.